हेलो स्टूडेंट्स, मैं मनीष शंकर तिवारी और आप लोग देख रहे हैं e-Classes by Manish sir. Weekly time table के हिसाब से अगर देखा जाए तो क्लासेस तो चल रही हैं, लेकिन 20 नवंबर से हमारे एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं, तो इसलिए अभी आगे के चैप्टर्स के जो वीडियोस हैं वो मैं रेडी नहीं कर पा रहा हूँ। आपके लिए महत्वपूर्ण नोट्स और क्वेश्चन आंसर्स लेकर आया हूँ। तो उसी सीरीज़ में पिछले वीडियो में हमने फ्रांसीसी क्रांति के महत्वपूर्ण नोट्स और प्रश्नोत्तर देखे थे, जो आप लोगों ने वीडियो में भी देखे, और यदि आपको उसकी पीडीऍफ़ कॉपी चाहिए तो उसके डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी है उसको क्लिक करके आप लोगों ने उसका पीडीऍफ़ डाउनलोड कर लिया होगा। आज हम लेके आ रहे हैं कक्षा 9 के अर्थशास्त्र विषय का पालमपुर गाँव की कहानी और उसके अंतर्गत महत्वपूर्ण नोट्स एवं प्रश्नोत्तर। तो चलिए हम देखते हैं। चलिए पहले हम महत्वपूर्ण तथ्यों पर प्रकाश डालें। पालमपुर गाँव की कहानी जो है वह आंशिक रूप से गिलबर्ट एटीन के शोध अध्ययन पर आधारित पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जिला बुलंदशहर के एक गांव से है। भारत के गांवों की कृषि उत्पादन जो है वह प्रमुख गतिविधि है। इसी तरह पालमपुर में भी कृषि ही मुख्य क्रिया है। अन्य उत्पादन गतिविधियां जिनको हम गैर कृषि क्रियाएं कहते हैं उनमें लघु विनिर्माण, परिवहन और दुकानदारी शामिल है। उत्पादन का उद्देश्य या प्रयोजन ऐसी वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन करना है जिनकी हमको मतलब मनुष्यों को आवश्यकता होती है। और उत्पादन बढ़ाने के लिए चार चीज़ें आवश्यक है जिनको हमने देखा था। वे चार चीज़ें थीं भूमि, श्रम, पूंजी तथा ज्ञान एवं उद्यम। ये जो ज्ञान एवं उद्यम है ये मानव पूंजी के अंतर्गत आता है, जो अभी हमारा डिजी लैब या हमारा घर हमारा विद्यालय में जो चलने वा, आ, आगे आने वाला चैप्टर है अर्थशास्त्र के अंतर्गत, उसमें हम संसाधन के रूप में लोग, उसमें हम इसको बहुत अच्छे से समझेंगे। पालमपुर गांव के बहाने हमने देखा कि उपज बढ़ाने के तरीके क्या होते हैं। सबसे पहले हमने देखा बहुविध फसल प्रणाली, मतलब एक वर्ष में किसी भूमि पर एक से ज़्यादा फसल उत्पन्न करने की जो प्रणाली है उसको हम बहुविध फसल प्रणाली कहते हैं। दूसरा आधुनिक कृषि विधि, मतलब यह है कि आधुनिक कृषि विधियों में एच वाई बी बीज मतलब हाईली यील्डेड वैरायटी सीड्स, उच्च उपज क्षमता वाले बीज, रासायनिक उर्वरक एवं कीटनाशकों का प्रयोग करना महत्वपूर्ण होता है। भारत में आधुनिक कृषि का प्रयोग सबसे पहले पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के राज्यों क्षेत्रों में किया गया था। हरित क्रांति के द्वारा भारतीय कृषकों ने अधिक उपज वाले बीजों, इनके माध्यम से गेहूं और चावल की खेती करने के तरीके सीखे थे। किसके माध्यम से? हरित क्रांति के द्वारा।
अनेक क्षेत्रों में हरित क्रांति के कारण उर्वरकों का अधिक प्रयोग हुआ, जिससे मिट्टी की उर्वरता कम हो गई। इसके अलावा नलकूपों से हमने अंधाधुंध सिंचाई की, जिसकी वजह से भौम जल स्तर भी कम हो गया। बिजली के विस्तार से सिंचाई व्यवस्था में सुधार तो हुआ और परिणाम स्वरूप किसान रबी और खरीफ दोनों ऋतुओं की फसल उगाने में सफल हो गया, लेकिन सिंचाई का जो दुष्परिणाम हुआ वह भौम जल स्तर में कमी के रूप में हुआ। हमने भौतिक पूंजी को देखा, स्थायी पूंजी को देखा और मानव पूंजी को देखा। भौतिक पूंजी के अंतर्गत कच्चा माल, नगद मुद्रा, औजार, मशीन एवं भवन आते थे। तो इसमें भी औजार, मशीन एवं भवन जो हैं वे स्थायी पूंजी कहलाए और कच्चा माल तथा नगद मुद्रा इसको हमने कार्यशील पूंजी कहा था। जबकि मानव पूंजी के लिए भूमि, श्रम और भौतिक पूंजी को संयोजित करके जिस ज्ञान और उद्यम की जरूरत पड़ती है उसे हम मानव पूंजी मतलब ह्यूमन कैपिटल कहते हैं। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया होगा। और अच्छे से समझना हो तो इसका जो वीडियो है उसको आपको देखना होगा। अब हम एक नज़र पालमपुर गांव पर डाल लें तो पालमपुर गांव में कृषि ही प्रमुख उत्पादन प्रक्रिया है। गांव में कुल साढ़े चार सौ परिवार हैं। इनमें से एक सौ पचास परिवार, यहाँ साढ़े चार सौ लिखा गया है, इसको चार सौ पचास की जगह एक सौ पचास पढ़ा जाएगा। एक सौ पचास परिवारों के पास खेती के लिए भूमि नहीं है। दो सौ चालीस परिवारों के पास दो हेक्टेयर से कम क्षेत्रफल वाली भूमि है। आपको बता दें कि जिन किसानों के पास दो हेक्टेयर से कम भूमि होती है उनको हम सीमांत किसान या लघु कृषक कहते हैं। गांव की कुल जनसंख्या जो थी उसमें से एक तिहाई भाग दलित या अनुसूचित जाति वर्ग का था। गांव के ज़्यादातर भूमि के स्वामी उच्च जाति के लोग थे और ऐसी जाति वाले लोगों के परिवारों की संख्या अस्सी है। पालमपुर गांव की बात करें तो अब वहां पर अगर शिक्षा की स्थिति देखते हैं हम तो एक हाई स्कूल है, दो प्राथमिक शालाएं हैं, एक गर्ल्स एक बॉयज़, एक हेल्थ सेंटर है गवर्नमेंट का और एक प्राइवेट दवाखाना है। पालमपुर गांव के कुल कृषि क्षेत्र में केवल चालीस प्रतिशत भाग में सिंचाई होती है। अधिक उपज वाले बीज की सहायता से गेहूं की उपज तेरह तेरह सौ, फिर यहाँ पे गड़बड़ हो गया है, ये एक हज़ार तीन तीन सौ है, चार हज़ार तीन सौ नहीं है, एक हज़ार तीन सौ है। तेरह सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर से बढ़कर बत्तीस सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर हो गई है। पालमपुर गांव में पच्चीस प्रतिशत लोग गैर कृषि कार्यों में लगे हुए हैं, जैसे डेयरी, दुकानदारी, लघु स्तरीय विनिर्माण, उद्योग एवं परिवहन आदि। इसको आप ध्यान रखिएगा कि गैर कृषि क्रियाएं किन्हें कहते हैं, तो ये आपके एग्जाम में आ सकता है। पालमपुर और आसपास के गांवों, कस्बों और शहरों में दूध, गुड़, गेहूं सुलभ है।
ये चीज़ें हमने देखा कि ये सड़कों से, परिवहन के साधनों से और संचार के साधनों से जुड़े होने की स्थिति में है। भविष्य में गांव में गैर कृषि क्रियाओं के, गैर कृषि उत्पादन क्रियाओं के नए अवसर सृजित होने की पूरी पूरी संभावना पालमपुर गांव में दिखाई देती है। अब हम एक नंबर के प्रमुख प्रश्न हैं, उनको आप देख लें कि आपसे जो पूछा जा सकता है। पहला है, पालमपुर गांव के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या है? उत्पादन का प्रयोजन या उद्देश्य क्या है? उत्पादन की प्रथम आवश्यकता क्या है? पालमपुर गांव में बरसात के मौसम में लोग क्या उगाते हैं? ज्वार बाजरा उगाते हैं, ये बताया था हमने। आधुनिक कृषि विधि में कौन से बीजों का इस्तेमाल होता है? एच why we बीज। एक साल में कृषि किसी भूमि पर एक से ज़्यादा फसल उगाने को क्या कहते हैं? बहुविध फसल प्रणाली कहते हैं। कृषि के आधुनिक तरीकों का सबसे पहला प्रयोग भारत के किन दो राज्यों में किया गया? तो पंजाब और हरियाणा। छोटे किसान खेती के लिए आवश्यक पूंजी कहाँ से लेते हैं? तो साहूकारों से या बड़े किसानों से। पालमपुर की गैर कृषि क्रियाएं कौन सी हैं? मिश्री लाल की आय का साधन क्या है? करीम भाई का पेशा क्या है? छोटे किसान से क्या तात्पर्य है? पालमपुर में लगभग कितने प्रतिशत लोग गैर कृषि कार्यों में लगे हुए हैं? भूमि मापने की मानक इकाई क्या है? अधिशेष कृषि उत्पादों का किसान क्या करते हैं? तो इस तरह से आप लोगों ने देखा। यहाँ पर अब हम कुछ लघु एवं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को भी लिख रहे हैं। इनके उत्तर आगे दिए हुए हैं, आपको मतलब टेंशन लेने की जरूरत नहीं कि केवल क्वेश्चन दिख रहे हैं यहाँ पर। जैसे पालमपुर में कौन-कौन सी फसलें उगाई जाती हैं, पालमपुर गांव की किन्हीं तीन कृषि क्रियाओं का वर्णन कीजिए, 1960 के दशक के अंत में आई हरित क्रांति ने भारतीय कृषि पर क्या प्रभाव डाला। इस तरह से ये आप देख रहे हैं, ये चौथा प्रश्न, पांचवा प्रश्न, ये छठवां प्रश्न, सातवें प्रश्न में दिया है कि आपके क्षेत्र में कौन-कौन सी गैर कृषि क्रियाएं होती हैं। फिर हम देख रहे हैं बहुविध फसल प्रणाली व आधुनिक फसल प्रणाली में अंतर क्या है। नौवां प्रश्न है स्थायी पूंजी से क्या तात्पर्य है। दसवां प्रश्न पालमपुर गांव के भूमिहीन किसानों को किस प्रकार संघर्ष करना पड़ रहा है। इस तरह से ये जो ग्यारहवां, बारहवां, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह और इस सत्रह जो प्रश्न हैं, इन प्रश्नों के उत्तर भी नीचे दिए हुए हैं। जैसे ये दिए हुआ है कृषि, ये इन प्रश्नों के उत्तर ये आपको इसमें दिखाई दे रहे हैं। ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर कि पालमपुर गांव में कौन-कौन सी फसलें उगाई जाती थी, तो खरीफ की फसलें, अक्टूबर दिसंबर के बीच आलू की खेती भी होती थी, रबी के मौसम में गेहूं की खेती भी होती थी, बीच-बीच में गन्ने की खेती भी वहाँ पर लगा दिए जाते था। तो ये प्रश्न क्रमांक दो का उत्तर आपको यहाँ पर ये दिख रहा है। फिर हम आते हैं अगले प्रश्न पर, तीसरे प्रश्न पर, तो ये यहाँ पर तीसरा प्रश्न आता है। ये ये तीसरा प्रश्न आ गया। चौथे प्रश्न का उत्तर, ये पांचवें का, छठवें का, सातवां, आठवां। आठवें प्रश्न में बहुविध फसल प्रणाली और आधुनिक कृषि प्रणाली में जो अंतर है, तीन अंतर, वे आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। नौवें प्रश्न का उत्तर, दसवें का, ग्यारहवें का, और इस तरह से बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह प्रश्नों के उत्तर। अब जो महत्वपूर्ण बात आती है कि पाठ्य पुस्तक पर आधारित प्रश्नोत्तर, आपकी पालमपुर गांव की कहानी के अध्याय के अंत में जो प्रश्नोत्तर दिए गए हैं उनके उत्तर हमने यहाँ पर आपके लिए संकलित किए हुए हैं, बनाए हैं। पहला प्रश्न है, भारत में जनगणना के दौरान दस वर्ष में एक बार प्रत्येक गांव का सर्वेक्षण किया जाता है। पालमपुर से संबंधित सूचनाओं को तालिका में भरिए। पहला बिंदु है अवस्थिति क्षेत्र, गांव का कुल क्षेत्र और कुल भूमि का उपयोग, ये पॉइंट्स दिए हुए। चौथा है सुविधाएं। तो अवस्थिति क्षेत्र की बात करें तो पालमपुर अपने पड़ोसी गांवों और कस्बों से बारहमासी पक्की सड़कों से जुड़ा है। निकटतम गांव रायगंज तथा छोटा कस्बा शाहपुर है। गांव का कुल क्षेत्रफल 226 हेक्टेयर है। देखिए, इस प्रश्न के उत्तर के लिए हम लोगों ने काफ़ी माथापच्ची की और पूरी किताब को पढ़ा, अध्याय को पढ़ा पूरे, तब हमको ये लगा कि 200 हेक्टेयर ज़मीन जो है वह पूरी जुती हुई है और पूरी सिंचित है। गांव में कोई भी ज़मीन असिंचित नहीं है, इसलिए हम ये मान चल मानकर चलते हैं कि कृषि योग्य भूमि जो है वहाँ पर 200 हेक्टेयर है, जबकि भूमि, ऐसी भूमि जो खेती के लिए नहीं है वह 26 हेक्टेयर है। तो टोटल मिलाकर ज़मीन हो जाती है 200 हेक्टेयर सिंचित, 26 हेक्टेयर गैर कृषि भूमि, मिलाकर 226 हेक्टेयर। सुविधाएं, शैक्षिक सुविधाएं पालमपुर के बारे में पता ही है कि दो प्राइमरी स्कूल एक हाई स्कूल है। हेल्थ स्टेटस आपको गांव का पता है कि वहां पर एक सरकारी दवाखाना, एक प्राइवेट दवाखाना है। बाजार पालमपुर में तो विकसित नहीं है, लेकिन लोग रायगंज जाते हैं और शाहगंज जाते, शाहपुर जाते हैं। बिजली आपूर्ति वहाँ के घरों में होती है और नलकूप वगैरह चलाने के लिए, जैसे कच, जैसे चक्की चलाने के लिए बिजली वहाँ पर मिल जाती है। संचार के साधनों की बात करें तो परिवहन के साधन भी वहाँ पर विकसित हैं और बैलगाड़ी, भैंसा बग्घी, मोटरसाइकिल, ट्रैक्टर इत्यादि वहाँ पर आते जाते हैं। निकटतम कस्बा शाहपुर है, ये आपको पता है। प्रश्न दो, खेती की आधुनिक विधियों के लिए ऐसे अधिक आगतों की आवश्यकता होती है जिन्हें उद्योगों में विनिर्मित किया जाता है। क्या आप सहमत हैं? बिल्कुल हम सहमत हैं। क्यों? क्योंकि खेती में जितनी भी चीज़ों का उपयोग हो रहा है आजकल, वो सारी की सारी चीज़ें फैक्ट्री में, कारखाने में बनती है, मतलब उद्योगों में बनती हैं। जैसे रासायनिक उर्वरक फैक्ट्री में बनते हैं, कीटनाशक फैक्ट्री में बनते हैं, ट्रैक्टर उद्योगों में बनते हैं, ट्यूबवेल, पूरी मशीन जो है वो कारखानों में तैयार होती है। मतलब ये सभी चीज़ें जो है उद्योगों से तैयार होती है। इसलिए हमें सहमत होना ही होगा कि खेती की आधुनिक विधियों में ऐसे अधिक आगतों की आवश्यकता होती है जिन्हें उद्योगों से विनिर्मित किया जाता है। तीसरा प्रश्न, पालमपुर में बिजली के प्रसार ने किसानों की किस प्रकार मदद की? तो आप अपने गांव की स्थिति लिख सकते हैं कि आपके गांव में आपके माता पिता से, आपके दादा दादी से, किसी बुजुर्ग से आप चर्चा कीजिए कि आपके गांव में जब बिजली नहीं थी तब क्या था। क्योंकि आप लोग तो बचपन से गांव में बिजली देख रहे हैं, लेकिन जहां पर बिजली नहीं थी उस स्थिति में आपके गांव में आपके माता पिता ने किस तरह से समय बिताया और उन्होंने क्या परिवर्तन देखा, उन परिवर्तनों में से पाँच छः परिवर्तन लिख दीजिएगा एग्जाम में। चौथा प्रश्न, क्या सिंचित क्षेत्र को बढ़ाना महत्वपूर्ण है? बिल्कुल, सिंचित क्षेत्र अगर बढ़ेगा तो उत्पादन बढ़ेगा, इसलिए बहुत ज़रूरी है सिंचित क्षेत्र को बढ़ाना। उसके लिए ये पांच प्रश्न आपके सामने, ये पांच पॉइंट दिए हुए हैं, इनको आप नोट कर लीजिएगा। थोड़ा सा मैं बढ़ा रहा हूँ, यदि आपको देखना है तो उसको पाउच करके आप लोग देख सकते हैं, नोट कर सकते हैं। पांचवा प्रश्न, पालमपुर गांव के 450 परिवारों के भूमि वितरण की सारणी बनानी है। 150 परिवारों के पास कोई भूमि नहीं है, 240 किसान जो है वे दो हेक्टेयर से कम वाले हैं, मतलब सीमांत और लघु कृषक हैं, जबकि 60 किसान ऐसे हैं जो बड़े और मझोले किसान हैं। पालमपुर में खेतीहर श्रमिकों की मजदूरी न्यूनतम मजदूरी से कम क्यों है? डेफिनेटली जहाँ पे आपूर्ति और मांग की स्थिति का अनुपात गड़बड़ाएगा तो ऐसी स्थिति बनेगी। मजदूरों की संख्या ज़्यादा है, काम उपलब्ध कम है, तो ऐसी स्थिति में आपस में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है काम को लेकर के, तो कम पैसों में लोग काम करने को तैयार हो जाते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि न्यूनतम मजदूरी अधिनियम का ग्रामीण क्षेत्रों में सख्ती से पालन किया जाए, अन्यथा गरीब लोग मजदूरी में जो भी पैसा मिलता है उसे अपना भाग्य समझकर स्वीकार कर लेते हैं। हालांकि हमारे आसपास के गाँवों में अब स्थितियां बदल रही हैं। प्रश्न सातवां आपको करना है, अपने क्षेत्र के दो श्रमिकों से बात करना है और उनके बारे में ये बिंदुओं पर आपको चर्चा करना है कि क्या वे कर्जे में हैं, क्या उन्हें मजदूरी नगद मिलती है या वस्तु के रूप में मिलती है। तो मैंने अपने अनुभव के आधार पर चर्चा पे ये लिखा है कि बलराम और भद्दे नाम के दो खेतीहर मजदूर हैं, उनके बारे में तीन चार लाइन में इस प्रश्न का उत्तर लिखा है, आप लोग इसको पढ़ सकते हैं। आठवां प्रश्न, एक ही भूमि पर उत्पादन बढ़ाने के अलग-अलग तरीके कौन से हैं, समझाने के लिए उदाहरणों का प्रयोग कीजिए। तो एक है बहुविध फसल प्रणाली, ये आपको पता है, और एक है आधुनिक कृषि उपकरणों एवं तकनीकों का प्रयोग। इसके बारे में आप लिखिए और नंबर हासिल कीजिए। महत्वपूर्ण प्रश्न है यह। एक यह प्रश्न भी आपको एग्जाम में आ सकता है कि एक हेक्टेयर भूमि के मालिक किसान के कार्यों का ब्यौरा दीजिए। तो एक हेक्टेयर भूमि का मालिक क्या क्या करता है? गांव के धनी लोगों के पास नौकरी करता है, गैर कृषि क्रियाओं में संलग्न रहता है, खेतीहर मजदूर के रूप में काम करता है, उसके परिवार के सदस्यों को शहर में रोजगार के लिए भेजता है।
दसवां प्रश्न, मंझोले एवं बड़े किसान कृषि से कैसे पूंजी प्राप्त करते हैं और वे छोटे किसानों से कैसे भिन्न हैं? तो इसका उत्तर ये हमने इन चार बिंदुओं में सहेजा हुआ है, इसको आप नोट कर सकते हैं अपनी कॉपीज़ में, अपनी नोटबुक में। अब हम देखते हैं ग्यारहवां प्रश्न, सविता को किन शर्तों पर तेजपाल सिंह से ऋण मिला है? क्या बैंक से कम ब्याज दर पर अगर उसको कर्ज मिलता तो उसकी स्थिति अलग होती? डेफिनेटली वहाँ पर तेजपाल सिंह से बहुत ऊंची ब्याज दर पे पैसा उसने लिया था और इस वजह से उसकी स्थिति खराब थी, लेकिन अगर उसको बैंक की जानकारी होती और बैंक से ऋण लेती तो उसकी हालत अच्छी होती। ये बारहवां प्रश्न आप लोग उस पर एक रिपोर्ट तैयार करनी है। ये वैकल्पिक प्रश्न है, आप चाहें तो ना भी करें, ये एग्जाम में आने की संभावना इसकी उतनी नहीं होगी। प्रश्न तेरहवा, आपके क्षेत्र में कौन-कौन से गैर कृषि उत्पादन कार्य हो रहे हैं, इनकी संक्षिप्त सूची बनानी है। तो ये मैंने आपकी मदद के लिए ये छः कार्यों की सूची यहाँ पर तैयार की है, इनको आप नोट कर लीजिएगा। दो और एक्स्ट्रा हैं, कुल आठ कार्यों की सूची है यहाँ पर। प्रश्न क्रमांक चौदह, गाँवों में और अधिक गैर कृषि क्रिया, गैर कृषि कार्य प्रारंभ करने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है? तो ये उत्तर यहाँ पर आपको मिल जाएगा इसका। अब इसके बाद हम देखते हैं, ये तो पाठ्य पुस्तक के क्वेश्चंस हो गए जो आपके लिए महत्वपूर्ण थे। अब कुछ प्रश्न तैयार किए हैं मन से जिनको आप लोग यहाँ से देख के नोट कर सकते हैं, जिनमें ये अति लघुत्तरीय प्रश्न हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच ये प्रश्न हैं, जिसमें जैसे पालमपुर में उपलब्ध परिवहन के साधन कौन-कौन से हैं, कितने स्कूल हैं, कितने स्वास्थ्य केंद्र हैं, जनसंख्या की संरचना क्या है, ये सब ऊपर मैंने आपको महत्वपूर्ण नोट्स में और वो क्वेश्चन क्वेश्चन सॉल्व करने में बता दिया है। किसानों को श्रम कौन प्रदान करता है, तो ये बारहवां प्रश्न आपको मिल जाएगा। कार्यशील पूंजी भी मैंने आपको बता दी है कि नगद मुद्रा और कच्चे माल को हम कार्यशील पूंजी कहते हैं। स्थायी पूंजी भी हमको पता है। हरित क्रांति से क्या तात्पर्य है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको आप जरूर याद कर लीजिएगा। कृषि मजदूर किसे कहते हैं, यह आज का अंतिम प्रश्न सोलहवां यहाँ पे आता है लघु अति लघुत्तरी में। फिर लघुत्तरी प्रश्न पे हम जब आते हैं तो देखते हैं कि पालमपुर के किसानों में भूमि किस प्रकार वितरित है, खेतीहर श्रमिक गरीब क्यों हैं, उसके कारणों को लिखना होगा हमको। तो ये छह कारण हमने लिखे हैं। तो ये सारी चीज़ें आपने वीडियोस में और अन्य माध्यमों से पढ़ ली होगी, किताबों से। मैंने इस सारे के सारे क्वेश्चन आंसर्स का पीडीएफ लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला है, आप चाहें तो पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और यदि चाहें तो लगातार वीडियो चल रहा है उस वीडियो को पॉज कर करके आप नोट भी कर सकते हैं। ईश्वर से मेरी प्रार्थना है कि आप सफल हों और अच्छे अंकों से परीक्षा में उत्तीर्ण हों। लेकिन यदि आप सारे कॉन्सेप्ट्स को क्लियर देखना चाहते हैं तो आपको W W W dot YouTube dot com slash E classes by Manish sir, बीच में किसी तरह का कोई गैप नहीं होगा, उसको आप टाइप करें और सीधे E classes by Manish sir channel पर जाकर संबंधित विषय वस्तु का अध्ययन करें।
चलिए आप लोग अपना अध्यापन कार्य जारी रखिए और जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी जा रही है उस लिंक से इन सारे प्रश्नोत्तरों की पीडीऍफ़ कॉपी भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आपसे डाउनलोड करते ना बन रही हो तो आप अपने टीचर से रिक्वेस्ट कर लीजिए, वो आपको डाउनलोड करके उपलब्ध करा देंगे। चलिए आज के लिए इतना काफ़ी है, मुझे इजाज़त दीजिए। जय हिंद।